हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे थोड़ी देर इंतज़ार करो को इंग्लिश में क्या बोलें। तो चलिए इस सेंटेंस को हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। देखिए, जब कोई ऐसा सेंटेंस हो जिसके सेंटेंस के एंड में यानी कि वाक्य के अंत में इंतज़ार करो हो, तो सबसे पहले ही आप वेट बोलेंगे या लिखेंगे, क्योंकि वेट मीन्स होता है इंतज़ार करना। उसके बाद आप देखेंगे कि कितना टाइम इंतज़ार करना है, कब करना है, ठीक है। तो वेट हो गया, उसके बाद फॉर। देखिए फॉर का मतलब होता है के लिए। यदि होता है कि थोड़ी देर के लिए इंतज़ार करो या फिर थोड़ी देर इंतज़ार करो, इसलिए यहाँ पे फॉर का प्रयोग किया गया है। Wait for a while, while का मतलब होता है थोड़ी, ठीक है। तो wait for a while, लेकिन आज की डेट के spokenenglish में आप इसे wait a moment, wait a while, wait a second direct भी बोल सकते हैं। दोस्तों आपको इस चैनल पर इसी तरह के छोटे छोटे वीडियो मिलती रहेगी, जिससे आप अपना बिना टाइम वेस्ट किए अपने इंग्लिश इम्प्रूव कर सकते हैं।